की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि एक इस पिक्चर ने हमें फिर से याद दिला दिया है कि सिनेमा राष्ट्रवाद, धर्म, आइटम नंबर्स और रोमांस के अलावा feudalism, tribal rights, environmental protection, forest land encroachment, caste system, oppression जैसे गंभीर मुद्दों पर भी बनाई जा सकती है। और अगर आप ठीक से बनाओगे तो लोग आएँगे, मूवी हॉल में आएँगे, टिकट खरीद के ऐसे गंभीर मुद्दों पर भी पिक्चर देखेंगे अगर आपने ठीक से बनाया। शेट्टी ने बहुत खूबी से tribal versus state versus feudal issues को लेकर उसमें मिलाया है फोकलोर, सुपरस्टिशन, माइथोलॉजी, इसका मसाला लगाकर एक सोशली रेलेवेंट पिक्चर भी बनाई है जो जमीनी मुद्दों से जुड़ी हुई है, लेकिन कमर्शियली वायबल भी है, एंटरटेनिंग भी है। एक तरफ kantara डॉक्यूमेंट्री तो नहीं है और ना ही वो आर्ट मूवी है, लेकिन ये हमें कोर जो मुद्दे हैं और Tribal issue जैसा एक सेंसिटिव इशू है जिसके बारे में लोगों को कोई खास इंटरेस्ट नहीं है, उनके स्ट्रगल्स के बारे में जिसको कोई खास इंटरेस्ट नहीं है, उसके ऊपर मूवी आधारित करके उसको सक्सेसफुल बनाया है। यह सबसे पहले तो काबिल तारीफ है। ये कला वैसे बॉलीवुड में भी एक टाइम पर काफी कॉमन हुआ करता था जब करप्शन, जॉबलेसनेस, सोशल इविल्स के खिलाफ पिक्चरें बनाई जाती थी। हुई जनता को एक और लो बजट पिक्चर ने जगाया। सैडली वो भी बॉलीवुड की पिक्चर नहीं थी। पिक्चर का नाम था जय भीम। 40 करोड़ की बजट पर बनी पिक्चर ने पुलिस की बर्बरता, लीगल सिस्टम और Tribal ऑपरेशन को बहुत अच्छी तरीके से दर्शाया था। बॉक्स ऑफिस पर यह पिक्चर हिट भी बनी। वैसे तमिल, तेलुगु, मलयालम, मराठी सिनेमा में आपको ऐसे बहुत सोशली रेलेवेंट मूवीज मिल जाएँगी, सोशली रेलेवेंट स्टोरीज आपको मिल जाएँगी, जिन्हें पैसे के बूते पर नहीं, करण जौहर के बारह ऑडियंसेस को मजबूर कर रहा है, लोगों को हॉल में खींच रहा है। इसकी चार पाँच कुछ ठोस वजह है, ये सीख शायद बॉलीवुड भी ले ले। गजब की जो स्टोरी लाइन है, पिक्चर शुरू होती है 18वीं शताब्दी में एक राजा के साथ। सुख और शांति के खोज में भटकता है यह राजा, बहुत दिन बहुत महीने भटकता है। बहुत कोशिश के बाद घने जंगल में उन्हें यह शांति प्राप्त होती है पंजुरली देव से। राजा पंजुरली देव को अपने साथ वापस महल ले जाता है और बदले में, बदले में वो वहाँ के आदिवासियों को यह प्रॉमिस करता है कि ये जो पूरा जमीन है अब ये इनकी हो गई। और यहीं से शुरू होती है सारे प्रॉब्लम की जड़, क्योंकि बेचारे अनपढ़ कमजोर आदिवासी, कभी राजा के वंशक और कभी सरकार उनकी जमीन को और उनको उस जमीन से बाहर निकालने के फिराक में बैठे रहते हैं। अब आदिवासियों को बचाने के लिए उनके सिर्फ देव ही हैं, एक शक्ति जो दिखती तो नहीं है लेकिन वो मानते हैं, और कुछ लोग जो नहीं मानते हैं उनका क्या अंजाम होता है, वो थोड़ा हैप्पी बर्थडे हो जाता है। जैसे कि राजा के एक वंशक जिसको दिखाया जाता है कि कोला करते हुए एक नर्तक को वो अपमानित करते हैं, कहते हैं पंजुरली देव कोई झूठे हैं, ऐसा कुछ है ही नहीं है। और अगर आपको ट्राइबल राइट इश्यूज के बारे में मालूम है, अगर आप अखबार में इस इशू को पढ़ते हो तो आप जरूर मानोगे कि यार बहुत बढ़िया तरीके से इन मुद्दों को स्टोरी लाइन में इंटीग्रेट किया है। जैसे कि कास्ट इक्वेशंस की बात कर लीजिए, जो कि एक सोशल रियलिटी है कि भाई कैसे एक ट्राइबल लैंडलॉर्ड रिलेशनशिप है, ये साहिब कैसे ट्राइबल्स का फायदा उठाते हैं बिकॉज वो अनपढ़ हैं, और जब मूवी के ये जो हमारे शिवा हैं उनके घर में प्रवेश करते हैं तो कैसे घर की शुद्धिकरण की जाती है, इन चीजों को छुपाया नहीं गया है, इनको बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाया गया है। एक और चीज जिसके बारे में लोग बहुत बात की वजह से, लेकिन सबसे बड़ी वजह है पॉइंट नंबर 4, Tribal राइट्स का जो सवाल उठाया है इस पिक्चर ने, और ये जो कॉम्प्लिकेटेड इशू है ना, इसके दोनों पहलू जो दिखाए हैं। अब देखिए, एक तरफ है आदिवासी, हजारों साल से जंगल में और जंगल के साथ उस लय में वो जी रहे हैं, जी चुके हैं।
वहाँ अब सरकार भी कह रही है कि नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते हो, आप यहाँ जंगली जानवर नहीं मार सकते हो। आ, तो एक लड़ाई खड़ी हो जाती है कि भाई एक तरफ तो हमारे शिवा हैं जो हमारे Tribal लीडर हैं, और दूसरी ओर जो मुरली है जो फॉरेस्ट ऑफिसर है। अब फॉरेस्ट ऑफिसर ऐसा नहीं है कि सबको मार डालना चाहते हैं, लेकिन वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अदा कर रहे हैं। भाई उनके लिए जो एनवायरमेंट है उसको बचाना, फॉरेस्ट है उसको बचाना, वो प्रायोरिटी है। तो इन दोनों के बीच में जो इक्वेशन बनता है, इन दोनों के बीच में, मुरली और शिवा के बीच में जो केमिस्ट्री बनता है, वो बहुत ही बढ़िया है। और फिर कैसे ये दोनों एक दूसरे को समझते हैं और एक ही साइड में आ जाते हैं, ये दिखाता है कि ट्विस्ट एंड टर्न कैसे है पिक्चर में। और फाइनली द फाइनल रीजन जिसकी वजह से हम आज इस मूवी के बारे में बात कर रहे हैं, मेरा ख्याल है कि बॉलीवुड के हर डायरेक्टर, हर प्रोड्यूसर को kantara देखनी चाहिए।